हेलो दोस्तों, cruciate में आपका स्वागत है। One place for sports injury and joint replacement solutions.
Hello दोस्तों, cruciates में आपका स्वागत है। मैं doctor Nagendra Prasad, sports injury and arthroscopic surgeon. ACL surgery के बाद घुटना मोड़ना कब और कैसे चालू करें और कब तक घुटने को पूरा मोड़ सकते हैं, ये ज़्यादातर पेशेंट से पूछे जाने वाला सवालों में एक है। दोस्तों, आज हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। अंत तक हमारे साथ बने रहिए और हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें। इस विषय पर बात करने से पहले मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट बात बताना चाहता हूं। ACL surgery के बाद सब लोग सोचते हैं कि घुटना मोड़ने के बारे में, लेकिन ये भूल जाते हैं कि घुटना सीधा करना उतना ही ज़रूरी है, क्योंकि घुटना सीधा नहीं हुआ तो आपका चाल सही नहीं होगा, बाद में लंगड़ापन भी आ सकता है। इसलिए ACL surgery के बाद पूरा रिकवरी होने तक घुटने के नीचे तकिया रख के नहीं सोना चाहिए और घुटना सीधा करने के लिए फिजियोथेरेपी भी करना चाहिए। अब बात आती है कि घुटना मोड़ना कब चालू करें, कैसे करें और कब तक पूरी तरह मुड़ना चाहिए। ये बहुत सी चीजों पर निर्भर करता है, जैसे कि आपका ACL surgery किस टेक्निक पर हुआ है, ACL surgery के साथ मेनिस्कस, कार्टिलेज या और कोई लिगामेंट का surgery हुआ है या नहीं। पहले बात करते हैं सिर्फ ACL surgery हुआ तो कैसे घुटना मोड़ना चालू कर सकते हैं। आपका ACL surgery all inside ACL reconstruction with fibre tape internal bracing technique से किया तो पहले दिन ही आपका घुटना 90 डिग्री तक मोड़ सकते हैं। इसका मतलब यह है कि जैसे पेशेंट को surgery का दर्द खत्म हो जाता है, घुटना मोड़ना भी चालू करना चाहिए। ये कई सारे स्टडीज में साबित हो चुका है कि जल्दी फिजियोथेरेपी चालू करने से बहुत फास्ट रिकवरी हो जाता है। फाइबर टेप ACL surgery में आप पहले दिन ही घुटना 90 डिग्री तक मोड़ सकते हैं और 4 हफ्ते में आपका घुटना पूरी तरह मुड़ना भी चाहिए। ये फाइबर टेप ACL surgery का सबसे फायदेमंद बात है। वही कन्वेंशनल अथवा स्क्रू वाली ACL surgery की बात किया तो घुटना मोड़ना 2 हफ्ते के बाद चालू करते हैं। इसको धीरे धीरे से एक हफ्ते में 30 डिग्री के हिसाब से बढ़ाया जाता है। इस surgery में 7 से 8 हफ्ते में आपका घुटना पूरी तरह मुड़ना चाहिए। अब बात करते हैं ACL surgery के साथ कोई और surgery जैसे कि मेनिस्कस, कार्टिलेज या और कोई लिगामेंट का surgery हुआ तो कैसे घुटना मोड़ना चालू कर सकते हैं। इसके लिए कोई स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस नहीं है। इसके बारे में आपका ऑपरेटिंग सर्जन ही सही सलाह दे सकते हैं। आपका चोट के अनुसार डॉक्टर फिजियोथेरेपी प्रोटोकॉल्स बना के देंगे। ये प्रोटोकॉल्स हर मरीज के लिए अलग-अलग होता है और आपके चोट की गंभीरता को नजर में रखते हुए बनाया जाता है। इसलिए सर्जरी के बाद आपके सर्जन के साथ हमेशा कांटेक्ट में रहना चाहिए और उनसे परामर्श लेकर सही गाइडलाइंस फॉलो करना चाहिए। उम्मीद करते हैं ये जानकारी आपके लिए फायदेमंद होगी। इसके बारे में और जानकारी के लिए नीचे दिए हुए नंबर पे अपना एमआरआई भेज के फ्री एक्सपर्ट ओपिनियन ले सकते हैं। धन्यवाद।